बेटा solar flame क्या है, पहले हेडिंग्स पढ़िए। फिर भड़की सूर्य पर solar flame यानी सौर ज्वाला, इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे? सोलर यानी सूरज, फ्लेम यानी ज्वाला, फिर भड़की। क्या मतलब है? सूरज जैसा हम देख लेते हैं कि गोल है, ऐसा गोल थोड़े होगा। अगर कोई जलता हुआ पिंड है, उसमें गैस है, हाइड्रोजन हीलियम, जो जल रहा है और जलने से ज्वाला फ्लेम डेवलप होती है। जैसे किसी भी चीज को जलाते हैं तो फ्लेम डेवलप होता है, तो जो फ्लेम डेवलप होता है तो उसका आकार दूर से लगता है ना, बहुत दूर है राउंड, पर रियल में जब वहां जाएंगे तो बहुत सारे ज्वालाएं उठ रही होती हैं। अब ये ज्वाला जो उठती हैं तो साल दो साल क्या होता है, लगातार बड़े-बड़े ज्वाला उठते हैं, बिग स्ट्रॉन्गर solar flame उठता है और इससे जो रेडिएशन डेवलप होता है हमारे सैटेलाइट को डैमेज करने की ताकत रखता है, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव को डैमेज करने की ताकत रखता है वहां की चीजों को। तो इस तरह से हर 11 वर्ष के बाद, जनरली 10 से 11 वर्ष के बाद सूरज में ये जो solar flame है अगले 2-3 वर्षों के लिए बहुत हाई हो जाता है। वो 2-3 वर्ष चल रहा है, अगले वर्ष समाप्त होगा, 2020, सॉरी, 2021, 22, 23 तक ये चलेगा, ये हाई solar flame. तो इससे हमारे अंतरिक्ष में घूम रहे जो सैटेलाइट है उसको खतरा है। अभी उत्तरी ध्रुव में कुछ डैमेजिंग हुई है तो ये पृथ्वी के अन्य जगहों पे भी डैमेज हो सकता है। अब सवाल, solar flame radiate करता है 10 से 11 वर्ष के बाद, 2-3 वर्षों के लिए ज्यादा होता है। सन के जिस जगह पर solar flame ज्यादा डेवलप होता है उस जगह को ब्लैक स्पॉट कहते हैं। तो ये काला धब्बा दिखाता है कि वहां बहुत ज्यादा एनर्जी है, विस्फोट होता है। तो सन पे अभी और भी बड़े ज्यादा उभरे हुए ब्लैक स्पॉट हैं जो अगले 6 महीना 1 साल में डेवलप होगा और high solar flame, stronger solar flame आ जाएगा। इस पर सवाल यूपीएससी पूछता है, पूछता ही है सवाल। अब जरा समझिए जो लिखा हुआ है। उत्तराखंड के नैनीताल में हमारा एक आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान यानी एरीज है, उसने पता लगा के कहा है, जो कंटिन्यूस पर रिसर्च कर रहा है, अभी हमारा सूरज 25वें सौर चक्र में प्रवेश कर चुका है। 25वां सौर चक्र, solar cycle, twenty fifth solar cycle, ये क्वेश्चन बन गया। जिस कारण से ध्रुवीय क्षेत्रों में, पोलर रीजन में रेडियो ब्लैक आउट अभी अभी हुआ है। रेडियो ब्लैक आउट का मतलब है जो रेडियो फ्रीक्वेंसी है वो डैमेज हुई है, रेडियो फ्रीक्वेंसी को डैमेज किया है हमारे पोल पे। अगले 2 दिनों तक अरोरा के रंग नजर आएंगे, यानी और ज्यादा डेवलप होगा।
दो दिन पूर्व सन स्पॉट ए आर बत्तीस उनतीस से एक जबरदस्त ज्वाला निकली, जो यानी फ्लोम, सौर ज्वाला निकली। इस ज्वाला से पृथ्वी पर भूचुंबकीय तूफान पहुंच सकता है। इस ज्वाला से पृथ्वी पर क्या होगा? जियोमैग्नेटिक, ठीक है, साइक्लोन डेवलप हो सकता है, तूफान डेवलप हो सकता है। और इस क्षेत्र में जो रेडियो है वो ब्लैक आउट हो जाएगा, रेडियो वेव्स, तो रेडियो डिस्टर्ब कर सकता है। ये बात ये कह रहा है आपसे। अब सवाल, अभी भी बड़े आकार के आधा दर्जन छह से ज्यादा सन स्पॉट दिख रहे हैं और ये सन स्पॉट जो है बड़े सौर ज्वालाएं उठने की संभावना है। सौर तूफानों के साथ आने वाले उच्च ऊर्जावान कण सैटेलाइट के लिए खतरनाक होते हैं। हवाई सेवाओं का भी संचालन बाधित कर देती है। तो याद रखिएगा इनसे क्या-क्या डैमेज होता है यह पता चला। ये कौन से, तो ट्वेंटी फिफ्थ सोलर ज्वाला चल रही है। तो कुल मिला के यही चीजें आपको याद रखना है। पच्चीसवां सौर चक्र है। रेडियो ब्लैक आउट अभी कहां हुआ है? पोल रीजन में हुआ है। अब कौन बता रहा है? एरीज बता रहा है। छह से ज्यादा अभी सन स्पॉट्स हैं जो दो चार दस बीस दिन में अभी और डेवलप होगा। सैटेलाइट को डैमेज करता है। ये सब चीजें ध्यान में रखनी, यहां सवाल आएगा। Okay, next.